तो बेटा ये एक ऐसी मेंटेलिटी है जिस वजह से बच्चा कहीं ना कहीं अपना कॉन्फिडेंस लूज कर देता है। ये भी बताऊंगा कि आप चाहे ड्रॉपर वाले बच्चे हों चाहे फ्रेशर बच्चे हों, बेटा आपको कैसे neet को पढ़ना है, ये सारी बातें आप अभी सीखने वाले हैं। हमें हर तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है अगर हमारे पास टाइम है तो। अगर मैं एग्जाम के दो से तीन महीने पहले की अगर बात करूंगा तो हां, उस टाइम पे हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है, लेकिन एक एक क्वेश्चन एक बार हमारे हाथों से निकलना बहुत जरूरी होता है। Only dropper is not a topper. बेटा बहुत सारे बच्चे एक बात अपने दिमाग में बैठा लेते हैं कि भाई बहुत सारा बच्चा ड्रॉपर वाला है तो पहले तो सिलेक्शन उसका होगा, पहले तो रैंक ऊपर उसकी आएगी, उसके बाद उनका नंबर आएगा। तो बेटा ये एक ऐसी मेंटेलिटी है जिस वजह से बच्चा कहीं ना कहीं अपना कॉन्फिडेंस लूज कर देता है। बेटा इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि कैसे एक ड्रॉपर के अंदर भी दो कैटेगरी होती है, एक वो बच्चा जो सिलेक्शन लेता है और एक बच्चा जो सिलेक्शन नहीं ले पाता है बहुत सारे ड्रॉप्स लेने के बावजूद भी, और एक वो बच्चा जो फ्रेश तरीके से ट्वेल्थ के साथ ही चीजों को पढ़ रहा है या फर्स्ट अटेम्प्ट उसका है और वो एक बहुत अच्छी रैंक लेके आता है। ये सारा कॉन्सेप्ट क्या है, ये सारा जाल क्या है, वही मैं आपको इस वीडियो में समझाने वाला हूं। इसके अलावा आपको यह भी बताऊंगा कि आप चाहे ड्रॉपर वाले बच्चे हों चाहे फ्रेशर बच्चे हों, बेटा आपको कैसे neet को पढ़ना है, ये सारी बातें आप अभी सीखने वाले हैं। देखिए बेटा मेरे पास यहां पर दो मेंटेलिटी के, दो कैटेगरी के बच्चे हमारे पास हैं। एक ड्रॉपर में मैंने रखा है second attempt, third attempt, fourth attempt, fifth attempt या और ज्यादा अटेम्प्ट वाले बच्चों को। एक मैंने रखा है जो फ्रेशर बच्चा है, मतलब या तो वो ट्वेल्थ के साथ दे रहा है या फिर वो ट्वेल्थ के बाद ट्वेल्थ प्लस वन में दे रहा है neet का एग्जाम। तो दो कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट मेरे पास यहां पर हमें मिलते हैं। अब अगर सबसे पहले मैं ड्रॉपर बच्चे की बात करूं, देखिए बेटा आप कहीं ना कहीं इन्हीं के बीच में लाए कर रहे हैं, तो सब अपने पार्ट का वेट करिए और देखिए कैसे आपको उस चीज जिसमें आप हैं, क्या रियली आप उन्हीं प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे हैं। देखिए सबसे पहले बेटा ड्रॉपर के अंदर जब आप बहुत ज्यादा अटेम्प्ट, दो तीन अटेम्प्ट ले लेते हैं ना, तो एक सबसे ज्यादा कॉमन प्रॉब्लम आप में आती है एक लेजीनेस की। आप नहीं चाहते हुए भी आपके अंदर एक लेजीनेस आ जाती है। वो लेजीनेस कैसे आती है मैं आपको बताता हूं। जब आप हर चीज को, मान लीजिए एक टॉपिक के दस क्वेश्चंस आपको करने हैं, उस दस क्वेश्चन में से जब आपने उसमें से पांच या छह क्वेश्चंस को देखा और आप बिल्कुल इनिशियल लेवल से जब पढ़ाई कर रहे हैं, बहुत टाइम आपके पास है, आप सोचते हैं कि भाई मैंने इन छह क्वेश्चंस को तो पहले कर लिया था, मैं आगे के चार क्वेश्चन कर लेता हूं, ये छह तो मुझे आते हैं। लेकिन बेटा ये ऐसा, ऐसा की पॉइंट होता है, एक ऐसा ड्रॉबैक होता है जो हमारे सिलेक्शन को बहुत दूर ले जाता है। क्यों? क्योंकि हमारा neet का लेवल बहुत ज्यादा ऊपर नहीं है।
क्वेश्चंस का लेवल बहुत ज्यादा नहीं है, हमें हर तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है अगर हमारे पास टाइम है तो। अगर मैं एग्जाम के दो से तीन महीने पहले की अगर बात करूंगा तो हां, उस टाइम पे हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है, लेकिन एक एक क्वेश्चन एक बार हमारे हाथों से निकलना बहुत जरूरी होता है। तो एक बच्चा जो लेजी हो जाता है, नहीं चाहते हुए भी वो लेजी की कैटेगरी में चला गया, क्योंकि उसका माइंडसेट ऐसा बन चुका है कि यार ये टॉपिक तो मैंने पहले पढ़ा था, इसके बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने पहले किए थे, और उसका माइंड ही उसको पागल बनाता है और उसकी इस वजह से उसके काफी सारे टॉपिक्स मिस, मिस हो जाते हैं और लास्ट में वो अपनी रैंकिंग से पिछड़ जाता है। क्यों? क्योंकि उसका दिमाग फ्रेशर की तरह काम नहीं कर रहा है। तो मैं बेटा इस बच्चे को यही बोलूंगा कि बेटा प्लीज वापस से बूस्टअप करो, एक फ्रेश माइंड की तरह काम करो, एक फ्रेश बच्चे की तरह काम करो कि मान के चलो कि आप ट्वेल्थ के साथ एग्जाम दे रहे हो, neet का एग्जाम दे रहे हो, जब तक आप इस माइंड को फोकस नहीं करोगे ना बेटा, सारा खेल इस माइंड का है, तब तक आप रैंक नहीं ला सकते। एक दूसरा बच्चा जो डेफिनेटली यहां पर रैंक लेके आता है, क्यों? क्योंकि वो एक्टिव है। ड्रॉपर के साथ एक्टिव होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ड्रॉपर बच्चे, अगर आप ड्रॉपर हैं, आपने सेकंड थर्ड फोर्थ अटेम्प्ट आपका है और अगर आप एक्टिव हैं तो बेटा बहुत ज्यादा चांसेस आपका हो जाता है सिलेक्शन लेने का, क्योंकि एक बार आप सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर चुके हो। अब जब आप दोबारा प्रैक्टिस करते हैं तो डेफिनेटली जो क्वेश्चन पहले दो मिनट आपको लगत लगता था करने में, अब उसको आप चालीस सेकंड में, पचास सेकंड में, तीस सेकंड में सॉल्व करने लग जाते हो। अब आपका सारा माइंड उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के बाद आता है अच्छे लेवल के क्वेश्चंस पर। तो नंबर ऑफ क्वेश्चन की प्रैक्टिस जितनी ज्यादा आप करोगे उतना ही ज्यादा आप रैंक के पास चले जाओगे, उतनी रैंक आपकी बहुत अच्छी आएगी। आपका गवर्नमेंट कॉलेज से एमबीबीएस करने का सपना बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा पूरा होने के चांसेस बन जाते हैं। ठीक है, तो ड्रॉपर में दो कैटेगरी, हमें इस कैटेगरी में बिल्कुल नहीं आना है, हमें एक्टिव कैटेगरी में आना है। तो जो बच्चे अभी तक लेजीनेस में हैं, अभी भी टाइम है, फटाफट एक्टिव हो जाइए। अब बात आती है फ्रेशर। फ्रेशर क्यों भाई, फ्रेशर वाला बच्चा भी कैसे यार रैंक लेके आ जाता है? इसलिए लेके आ जाता है क्योंकि उसका दिमाग बिल्कुल पहले खाली था, वो चीजों को अब अंदर भरता जा रहा है। एक्टिव होकर, एक्टिव होकर कैसे, उसके लिए अभी वो दिमाग में सोच चुका है कि मुझे आगे ड्रॉप नहीं लेना है, उसे जितना करना है अभी ही करना है। इसलिए maximum number of students definitely या तो ट्वेल्थ के साथ ही बच्चे सेलेक्ट होते हैं या फिर वो फर्स्ट ड्रॉप लेने पर ही सेलेक्ट हो जाते हैं।
तो बेटा सारा खेल इस माइंड का है, ठीक है। तो अपने को खुद को देखो आप किस कैटेगरी के अंदर लाई करते हो। और बेटा समय जो है ना वो देखिए चला जाता है। आज से चार महीने पहले आपने सोचा होगा कि यार ठीक है मैंने ड्रॉपर, मैं अब प्रिपरेशन करूंगा और मैं जी जान लगा दूंगा और मैं रात दिन एक कर दूंगा। बेटा ये तीन चार महीने निकलने के बाद फिर वो जोश हमारा वापस से ठंडा होने लगता है। जब जब बेटा आपका जोश ठंडा होने लगे ना, हमेशा गियर चेंज करिए, वापस से ऐसे पढ़िए कि जैसे हम बिल्कुल फ्रेश तरीके से दोबारा पढ़ाई को स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। और कभी भी बच्चों प्रैक्टिस जब आप करें तो ओएमआर के साथ करें। मैं हमेशा बच्चों को बोलता हूं कि बेटा neet का एग्जाम फाइनल जो आपको देना है वो ओएमआर शीट में ही देना है। प्रैक्टिस ओएमआर शीट के साथ ही करें, इसको अपने जहन में अच्छी तरह से उतार लीजिए अगर आपको रैंक लानी है तो। तो मुझे लगा कि हाँ आपको यह बात बता देनी चाहिए क्योंकि आप भी कहीं ना कहीं इसी बीच में लाए कर रहे हो। और बेटा मैं आशा करता हूं, देखिए मैं बहुत सारे वीडियोस आपके लिए धीरे-धीरे करके लेके आता रहूंगा, किस तरह से आपको पढ़ना है, मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस कहां-कहां से कैसे-कैसे आप कर सकते हैं, तरीका क्या है, वो सब मैं धीरे-धीरे वीडियो प्लान कर रहा हूं। हर वीक में एक वीडियो आपके लिए प्लान कर रहा हूं बच्चों। लेकिन मेन बात यह है कि पढ़ाई करना शुरू कर दीजिए, ठीक है, ओएमआर शीट के साथ। और डेली का टॉपिक मान लीजिए फॉर एग्जांपल, अभी देखिए अगर ड्रॉपर का बच्चा है तो ऑलमोस्ट उसका इलेवेंथ कंप्लीट होके वो ट्वेल्थ स्टार्ट कर चुका होगा। तो आप अपना डेली का आधे से एक घंटा ऐसा बना लीजिए, या पैंतालीस से पैंतालीस मिनट से लेके एक घंटे तक का टाइम ऐसा दे दीजिए जिसमें आप पुराने इलेवेंथ के किसी चैप्टर के फॉर्मूलों का रिवाइज करेंगे। जब भी किसी चैप्टर को पढ़ते हो तो एक शीट खुद की बना लो, एक दीवार आपकी फिजिक्स की होनी चाहिए जिसमें आपके फिजिक्स के फॉर्मूले चैप्टर वाइज और उनके जित-, जो क्वेश्चंस आपने प्रैक्टिस किए, अगर कोई क्वेश्चन ऐसा था जिसमें कुछ टेक्ट काम आया था तो उस टेक्निक को भी वहां पर आपको लिखना है, पॉइंट आउट करना है, ताकि आप सोते उठते बैठते जब भी उनको देखें आपकी नजर पड़ती रहे और जितनी बार नजर हमारी पड़ती जाएगी ना वो चीजें हमारे जहन में उतरती जाएगी। बेटा neet 2025 जब तक नहीं हो जाता हमारे लिए इश्क मोहब्बत प्यार केवल बच्चों हमारी पढ़ाई है बस। इसके हवाले, इसके अलावा ना हमारे आसपास और कुछ भी नहीं दिखना चाहिए हम लोगों को, अगर हमें सिलेक्शन लेना है तो। ठीक, तो अपना एक घंटा आपको पुरानी स्टडी के लिए निकालना है, वो एक घंटा आप फिक्स कर लीजिए कब आपको निकालना है, जिसमें अगर फॉर एग्जांपल आप इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड पढ़ रहे हैं तो आप यूनिट एंड मेजरमेंट को दीजिए। वो यूनिट एंड मेजरमेंट को चाहे आप, हो सकता है कि एक घंटा आप एक घंटे में पूरा चैप्टर नहीं कर पा रहे हो, कोई बात नहीं, दो दिन तीन दिन दीजिए, लेकिन कम से कम वो चैप्टर से आपका लिंक रहेगा। जितना ज्यादा लिंक रहेगा उतना मेमोरी में चीजें रहेगी। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन आपको पता है डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड आते हैं बेटा neet के अंदर।
और बहुत ज्यादा टफ लेवल का पेपर नहीं आता है, तो आप बहुत आराम से चीजों को क्लियर कर जाएंगे। ठीक है बेटा, मैं आप पे विश्वास करता हूं। देखिए ऑनलाइन मैं स्पेशली बार बार बोलता हूं कि जो बच्चा ऑनलाइन बैठ के पढ़ सकता है ना बेटा, एक क्लास डेढ़ घंटे दो घंटे की होती है, अगर एक सिंगल क्लास बच्चा देख रहा है तो अगर तीन क्लास ले रहा है भाई, इतना पेशेंस लेवल अगर तुम्हारा है ना, तो मैं मतलब ये मैं कॉन्फिडेंस से बोल सकता हूं कि तू कुछ भी कर सकता है। ठीक है, तो बेटा मेरे इस विश्वास को टूटने मत देना, लग जाओ। जो भी बच्चा इस वीडियो को देख रहा है बेटा, डेफिनेटली मुझे कमेंट में करके जरूर बताइएगा कि सर आज से हम वापस लगते हैं और गियर चेंज करते हैं और डेफिनेटली सर अब हम मुलाकात होगी सिलेक्शन के बाद। ठीक है, यही प्रॉमिस आपको मुझे करना है। तो बेटा जय हिंद, जय भारत, फिजिक्स दिल से। बाय बच्चा, टेक केयर।